नमस्कार, स्वागत हैं आपका इंडिये नियूस 28 में, आएए बात करते हैं उत्तर प्रदीश की कुछ खास ख़बरों की संस्थान के पदादिकारियों ने जानकारी देते हुए बताया है कि 20 सितंबर को ये कार्यक्रम पूरे दिन दो सत्रों में चलेगा जिसका देर शाम को समापन किया जाएगा कालखंड के परमपूज निय रिशी कल्ट संध् महापुरुष परमपूज श्रीमहं उ्रृत्य गोपाल दास जी महाराज श्रीमनिरामदास चावनी अयोध्या परमपूज योगपूरुष महामंडल हएष्वर स्वामी श्री परमाननेंद गिरी जी महाराज हरिद्वार, परम पूझे पद्मश्री श्री रमेश बाबाजी महाराज, श्री माताजी गौशाला, बरसाना परम पूझे महान श्री किशोर्दास देवजु महाराज, श्री गोरिलाल कुंज, श्री धाम रिंदावन, राष्ट्र संथ वेदमूर्ती परम पूझे स्वामी गो विन देव गिरी जी महराज, कोशाध्यक्ष न्यासी, श्री रामिजन मभूमी 13 क्षेत्र, श्री एयोध्यःत, परम, पुझ अ उपस्थिती से, सनातन परंप्राउं का विहंगम दर्शन होगा विशिष्ट अतिथी दिनेश चंद जी अंतर राष्ट्रिय संरक्षक वं मार्ग दर्शक विश्व हिंदू परिशिद, मार्ग दर्शक एवं संचालक परम पूर्जे महामंधन इश्वर गीता मनीशी स्वामी श्री ग्यानानंग जी महाराज, श्री कृष्न कृपाध्धाम श्री धाम व्रिंदावन, स्नेहा कानक्षी परम पूजे पंडित श्री धी रेंद्र कृष्न शास्त्री श्री बागेश्वर धाम, सयोजक परम पूजे श्री रसिक माधबदास जी महाराज, श्री धाम व्रिंदावन महुत्सव की शोभा बढ़ाएंगे मथुरा समवाददाता ब्रिजवीर सिंग जादौन की रिपोर्ट और बड़े राजमंडल के स्री लाड़ी श्रंजी महाराज पढ़ारेंगे और कृष्न कृपाधाम वाले महाराजी स्री ज्यानानीं जी महाराज का भी आगमन है और बड़े भाईसाब जो दिनेजी विश्व हिंदू परिशद के अंतराष्टिये संग रक्षक मार्ग दर्शक विराजमान होंगे और हमारे ब्रजमंडल के नंद बाबा प्री रमंडेती वाले महाराज जी यहां तो जिन सब को दर्शन देंगे हम सब अपने स्वभागी की सराना करेंगे ऐसे सब महान भी होती प्रहार करके कृताज आगे जी बागिश्वर धाम भाले महाराज जी भी आ रहा है और रामदे बाबा भी मनोष्टिवारी जी जो सब भी पर्शों सुबह ही बीस तारीकों दस बजे आगे ओध में हरत पर्श में हनेक महापरव वर्श में होते हAssad भाद्य शुक्ला पंचमी को रिष्व-पंचमी महापरव के रूप के मनाये जाता है इस दिन हम सभी भारतिय सनातनी रिशियों की पूजा करते हैं, सबतर्षियों की पूजा करते हैं इस वार बड़े समारों के साथ स्री मलुक पीठुरंदावन में यह रिश्य पंच महुद्सो मनाये जा रहा है जिसमें सबतर्षियों के पृतिक की रूप में भारत देश के मूर्धन ने साथ महापुरुषों का साथ संदों का पूजा किया जा रहा है वस्तुताहा माता पिता गूरु रिशी मुनी महर्शी इनका जब हम आधर करेंगे सम्मान करेंगे और इनके द्वारा दिखाएगे मार्ग पर चलेंगे तभी हम विश्वगुरु भारत को बनावाएं तो उशी दिसा में एक प्रयास है दिरिशी पंची महुत्सो को धिरी धिरी लोग धिलते चले जा रहे हैं तो यह इस परंपरा का श्री गणेश विशेश रूप में महुत्सो की रूप में राष्टी रूप में इस महुत्सो का श्री गणेश श्री मलुक विश्टे किया जा रहा है जिसमें देश के मुर्धने साथ संतों का सबतर्शियों की रूप में पूजा है आरत वर्ष रख्राफ्र का राख कहें रुषियों की भूमियें कल रुषि पंचमी है, फरसों, रुषि पंचमी है 20 सितंबर, बादर सुक्रपक्ष की यह पंचमी होती है और रुषि पंचमी कहराती है, रुषियों के इस राष्ट्र में, स्री मजजगत इतना पावल संकल्प लिया है कि रुषि पूजन, रुषि पंचमी को होना चाहिए, महराज जी ने साथ महापूर्ष जो रुषि कल्प हैं, रुषियों के जैसे हैं, नित्य, रुषियों को जो किरत थे पहले, संध्या, वंदन, इत्या, इत्यादी नित्य करने वाले नाम जापक, गो भक्त, भगवत भक्त, उन महापूर्षों को साथ को चुन करके, आपने रुषि पंचमी के सब्तरशी पूजन का कारिकरम निशित किया, प्रसनता की बात यह है, कि रुषि पंचमी को ही हमारे महराज जी का जन्म हुआ, स्री बाद उनके सिर्पर है, माताजी और पिताली दोनों ही महराजी के प्रतिवर्ष आशिरवाद देने आते हैं, और बहुत दिन से दास ने भी प्रतिव महराजी के जन्मोत सम्में, सम्मनित होकर के उनका आशिरवाद प्राप्त किया है, महराजी के आग्रे से, स्री धीरंदर कृष्ण सास्त्री बागेश भामबाली, जो भारत पाकिस्तान का पटवारा होने पर भी, दूसरा राक्ट तो भारत से जो खटा वो पाकिस्तान बन गया, लेकिन भारत को भारत नहीं कहा गया था, भारत को काट करके इसलामिक देश भारत बनाया, लेकिन हिंदुस्तान को भारत ब्रस खटोर हो आध नहीं कहा गया, इसको भारत नहीं माना गया, यह धर्म के आधर पर बटारा होने के बात ही, यह तु़िए विशियों के फ्रेमें विराजमान हैं पहले से ही, भीरंदर कृश्व सास्त्री विशेष रूप से इन सभी महापुरुषों का आसिरवाद प्राप्त करके हिंदू राष्टर की बात लेकर जो चले हैं वह ठाकुर जी किरपा करके पूरी करें और कल आ करके उसी पावन मंद्च पर श्री पाडिवाव वक्तमाली जी महरादी की जो पावन गोसाला है उसमें घोष्णाय करे करेंगे हिंदू राष्टर होना चाहिए उनका प्रत्यक जीव से प्राणी मात्र से उनका निवेदन है कि इसे हिंदू राष्टर स्विकार किया जाए